Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली worksheet नंबर 39 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये worksheet 25 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Menstruation. We see different kind of thing around us. हम हमारे आसपास में बहुत सारी थिंग्स देखते हैं। All things have some shape, और हर थिंग की कुछ ना कुछ शेप होती है। Some of which are complex in shape and some of them are simple. तो जब हम थिंग्स देखते हैं उनकी अलग अलग शेप होती है। कुछ की क्या होती है बहुत कॉम्प्लेक्स होती है और कुछ की क्या होती है बहुत ही ईजी या सिंपल सी शेप होती है। Some of which are called geometrical figure because their properties and shape have been defined by us. क्योंकि कुछ क्या है ज्योमेट्रिकल फिगर कहते हैं क्योंकि जिसकी शेप और प्रॉपर्टीज़ को हम क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। As perimeter, circumferences, area, volume of this shape know to us. Today we will read about the sum of these geometric shapes. तो हम ज्योमेट्रिक शेप्स देखेंगे आज। तो सबसे पहले देखो हम एक चीज़ समझते हैं, यहाँ पे डायग्राम दिया गया है, शेप दी गई है, प्रॉपर्टीज़ दी गई है, पैरामीटर और एरिया। तो सबसे पहले आपको पैरामीटर और एरिया में डिफरेंस पता होना चाहिए कि क्या होता है पैरामीटर। जैसे कि हम एक ट्रायंगल की बात करते हैं तो जितनी भी साइड है ना उसके सम को हम क्या कहते हैं, पैरामीटर। तो देखो यहाँ पे मान लो ये ए, बी और सी, तो इसके सम को हम क्या कहते हैं, पैरामीटर। और अगर हम एरिया की बात करते हैं तो एरिया जो इसके अंदर का एरिया है, ये वाला जो पोर्शन है ये क्या आता है एरिया में, ये पोर्शन क्या आता है एरिया में। तो इसके लिए अलग-अलग फॉर्मूलेज हैं जो आपको याद करने होंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं ट्रायंगल। देखो ट्रायंगल, ये देखो ये क्या है ट्रायंगल। A closed figure made of three side segment, three line segment से जो क्लोज फिगर बना है उसे हम ट्रायंगल कहते हैं। इसका पैरामीटर क्या हो जाएगा, A B plus C, A plus B plus C, ये इसका पैरामीटर हो जाएगा। और एरिया क्या होगा, एरिया इसका होगा वन बाई टू। देखो क्या होगा वन बाई टू, ये है इसका बेस मल्टीप्लाई बेस, और ये इसकी क्या है हाइट, तो बेस मल्टीप्लाई हाइट, तो क्या हो जाएगा one by two B H, इसका क्या हो जाएगा एरिया हो जाएगा। ये फॉर्मूले आपको याद करने होंगे बेटा, ठीक है। सेकंड शेप लेते हैं स्क्वायर। सेकंड शेप क्या है square. A closed figure made of four equal side, चारों साइड्स क्या होंगी इसकी इक्वल होंगी, और हर में क्या होगा एवरी 90 एंगल, और हर में कितना एंगल होगा 90 एंगल का। दो बातों का ध्यान रखेंगे कि चारों साइड्स इक्वल है और इसके अलावा हर एक साइड पे क्या है 90 डिग्री का एंगल है। अब देखो यहाँ पे मान लो ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है और ये भी है, तो पैरामीटर क्या हो जाएगा A plus A plus A plus A, तो हम लिख सकते हैं फोर ए। पैरामीटर क्या हुआ फोर ए। और अब हम इसकी बात करते हैं एरिया की, तो एरिया क्या हो जाएगा साइड की स्क्वायर। एरिया क्या हो जाएगा साइड की स्क्वायर, मतलब कि ए की स्क्वायर।
ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं रेक्टेंगल। रेक्टेंगल में क्या होगा, देखो a closed figure made of equal opposite side and every angle 90। Opposite side जैसे कि ये, ये दोनों क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी, और ये दोनों क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। दोनों अपोजिट साइड क्या होंगी, इसकी इक्वल होंगी। उसमें चारों स्क्वायर में चारों साइड्स इक्वल थी, इसमें अपोजिट साइड इक्वल होंगी। ये, ये वाली साइड इसके इक्वल होगी और ये वाली साइड इसके इक्वल होगी, और हर में कितना होगा, 90 डिग्री का एंगल होगा। इसकी अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो 2 मल्टीप्लाई एल प्लस बी, लेंथ और ब्रेथ मल्टीप्लाई 2, ये इसका क्या हो जाएगा, पैरामीटर हो जाएगा। और इसका अगर एरिया निकालें तो एरिया क्या होगा, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ, तो एल मल्टीप्लाई बी, एल ये है एल और ये है बी, तो ये एल मल्टीप्लाई बी क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला हो जाएगा एरिया का। नेक्स्ट देखते हैं पैरेललोग्राम। देखो पैरेललोग्राम में क्या, opposite side are equal and parallel. इसमें क्या होगी, अपोजिट साइड, इसमें क्या, जैसे कि ये अपोजिट साइड्स है, ये क्या होंगी, एक दूसरे के इक्वल होंगी, और ये जो साइड्स हैं ये क्या होंगी, एक दूसरे के इक्वल और पैरेलल होंगी। जैसे कि यहाँ पे हम समझते हैं कि ये साइड जो है, देखो यहाँ पर ये जो साइड है ये इसके इक्वल होगी, और ये जो साइड है, ये जो साइड है ये इसके इक्वल होगी और इसके पैरेलल होगी, तो इसे हम क्या कहते हैं, पैरेललोग्राम। ठीक है, अब इसका अगर हम फॉर्मूला निकालते हैं, ये पैरामीटर निकालते हैं, तो देखो क्या होगा, पैरामीटर टू ए प्लस बी, ये है ए और ये क्या हो जाएगी इसकी बी, तो टू ए प्लस बी, ठीक है, ये इसका क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा। और इसका एरिया भी क्या होगा, सेम बी मल्टीप्लाई एच, इसका फॉर्मूला हो, इसका एरिया का फॉर्मूला हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं रोम्बस। रोम्बस क्या होता है, देखो four side for equal and diagonal perpendicular bisector, मतलब फोर साइड्स क्या है, इक्वल है। जैसे कि अभी हमने देखा था स्क्वायर में भी क्या हो रहा था, फोर साइड्स इक्वल थी, बट यहाँ पे क्या होता है, अगर हम इसके डायगोनल लेते हैं बीच में से, इस तरह से देखो यहाँ से यहाँ तक एक डायगोनल लिया, तो ये क्या होगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, मतलब कि इसको एक तरफ बीच में से बराबर काटेगा और परपेंडिकुलर होगा, मतलब कि इस तरह से यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा। एक बार फिर समझते हैं हम, देखो ये फोर साइड्स क्या हुई, इक्वल हुई, ठीक है। उसके बाद अगर हम यहाँ से डायगोनल लेते हैं एक, ठीक है, यहाँ से हमने लिया ये एक डायगोनल, यहाँ से ये लिया, ये दोनों क्या होंगे, बाइसेक्टर होंगे, एकदम बीचों बीच काटेंगे एक दूसरे को और परपेंडिकुलर होंगे, 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो इस शेप को हम क्या कहते हैं, रोम्बस कहते हैं। इसमें भी अगर साइड देखें, आ, इसका हम पैरामीटर देखें तो ए बी सी डी, मतलब कि ए प्लस ए प्लस ए, तो फोर ए इसका फॉर्मूला हो जाएगा। और इसकी अगर हम उसकी बात करते हैं, एरिया की बात करते हैं, तो एरिया के लिए देखो क्या होगा, इसको हमने ये डायगोनल को क्या माना, इसको हमने डी वन मान लिया और इसको हमने क्या मान लिया, डी टू मान लिया। तो फॉर्मूला क्या होगा, one by two multiply D one D two, one by two D one D two, ठीक है, ये इसका पैरामीटर होगा, ये इसका एरिया हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, ट्रेपिज्म। ट्रेपिज्म क्या होता है, one pair of opposite side equal, one pair of opposite sides are parallel. यहाँ पे इक्वल कोई ज़रूरी नहीं है, बस पैरेलल होना चाहिए, एक साइड क्या होना चाहिए, पैरेलल, जैसे कि ये इसके पैरेलल है, बाकी इसमें कुछ भी इक्वल नहीं है। तो ऐसे जो फोर साइड इक्वल होती है उसे हम क्या कहते हैं, ट्रेपिज्म। इसको, इस शेप को हम क्या कहते हैं, ट्रेपिज्म। इसका पैरामीटर क्या होगा, A B C D. Parameter में तो बस साइड्स इक्वल कर दो, साइड्स को ऐड कर दो तो वो क्या हो जाएगा, पैरामीटर। तो ए बी सी डी। और इसका एरिया का फॉर्मूला निकालना हो तो वन बाई टू हाइट निकाली हमने, एच लिया और ये, ये हो गया ए, ये हो गया बी, तो ए प्लस बी, ये इसका क्या हो जाएगा, पैरामीटर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं नॉर्मल क्वाड्रिलेटर। नॉर्मल क्वाड्रिलेटर क्या हो जाएगा, a closed figure four side line segment. एक ऐसी फिगर जो चार लाइन से बनी हुई है और क्लोज्ड है, उसे हम क्या कहते हैं, नॉर्मल क्वाड्रिलेटर। इसकी पैरामीटर क्या हो जाएगा, ए बी सी डी, है ना, A plus B plus C plus C D, ये क्या हो जाएगा इसका पैरामीटर। और इसका जो एरिया है वो देखो किस तरह से निकालेंगे, ये क्या होगा डायगोनल, तो हम लिखेंगे वन बाई टू डी और ये एच वन हो जाएगा, यहाँ से जो लाइन आएगी यहाँ से जो आएगी उसे एच टू कहेंगे, तो H one plus H two, ये इसका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। अब हम लेते हैं सर्कल, ये क्या है सर्कल, वो क्या लिखा गया, the set of the all point located at the same distance from the fixed point. एक फिक्स पॉइंट से लेके क्या देखें यहाँ तक सब जगह क्या होगा, इसका डिस्टेंस क्या है, सेम है, उसे हम क्या कहते हैं, सर्कल। ये आपको याद करना पड़ेगा। इसका जो पैरामीटर है, सरकमफ्रेंस है, वो कितना है, टू पाई आर. यहाँ पे पाई की वैल्यू कितना होता है बेटा, यहाँ पे पाई की वैल्यू होता है ट्वेंटी टू डिवाइडेड बाई सेवन। जब अभी क्वेश्चंस करेंगे आगे तब समझ में आएगा। और इसका एरिया क्या होगा, पाई आर की स्क्वायर, ये याद करना पड़ेगा। एरिया क्या होता है, पाई आर की स्क्वायर। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.